तेईस जून को उत्तर प्रदेश के दो लोकसभा क्षेत्रों में चुनाव होना है, जो azamgarh का लोकसभा क्षेत्र है और रामपुर का लोकसभा क्षेत्र है। तेईस जून को चुनाव होना है और पूरे देश की नजर जो है टिकी है कि आखिर क्या नतीजा आएगा। लेकिन एक बड़ी खबर यह है कि जहां चाहे वो रामपुर हो या azamgarh हो, योगी आदित्यनाथ हो जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, इसके अलावा जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं केशव प्रसाद मौर्य, वो तमाम लोग चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। लेकिन दोनों जगहों पर, चाहे वो azamgarh हो या रामपुर हो, वहां पर Akhilesh यादव जो है वो प्रचार करने नहीं पहुंचे। वहीं azamgarh में बता दें कि निरहुआ वहां से प्रत्याशी है दिनेश लाल यादव, और उनके समर्थन में जो तमाम भोजपुर के, भोजपुरी के दिग्गज कलाकार हैं और बीजेपी से जुड़े हुए हैं, चाहे मनोज तिवारी हों, इसके अलावा जो आम्रपाली दुबे हैं और जो भोजपुरी के बड़े-बड़े कलाकार हैं, सब लोग पहुंचे, दिनेश लाल यादव के समर्थन में पहुंचे थे और बाकायदा चुनाव प्रचार अब खत्म हो चुका है। तो अब इसको लेकर सवाल उठ रहा है कि दिनेश लाल यादव के समर्थन में योगी आदित्यनाथ पहुंचे थे, केशव प्रसाद मौर्य पहुंचे थे, तमाम जो भोजपुरी क्षेत्र के जो महान दिग्गज हैं सब लोग पहुंच रहे हैं, लेकिन Akhilesh यादव azamgarh क्यों नहीं पहुंचे, इसको लेकर जो है कई तरह की बातें चल रही हैं। क्योंकि आपको बता दें कि वहां से Akhilesh यादव के चचेरे भाई हैं, वहां से वो जो है लोकसभा के प्रत्याशी हैं। वहीं दूसरी तरफ जो है रामपुर का जो इलाका है वो जो आजम खान है, जो इस वक्त जेल से बाहर आए, उनको पूरी जिम्मेदारी दे दी गई है। और एक बड़ी खबर ये आ रही है, Akhilesh यादव जो है, सपा जो है इस बात को लेकर पूरी तरह से आश्वस्त है कि दोनों सीट जो है वो सपा निकाल रही है, जबकि बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है, चाहे वो रामपुर का लोकसभा क्षेत्र हो या फिर azamgarh का लोकसभा क्षेत्र हो। कौन जो है खड़े हो रहे हैं, बता दें कि यहाँ जो है azamgarh संसदीय सीट से Akhilesh यादव और रामपुर लोकसभा सीट से आजम खान के इस्तीफे देने से खाली हुई ये सीट है। ये दोनों ही लोकसभा सीटें सपा की हैं, जिसके चलते पार्टी की साख दांव पर लगी है। azamgarh सीट पर सपा से धर्मेंद्र यादव मैदान में हैं, जबकि बीजेपी से दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और बसपा ने शाह आलम उर्फ गुड्डू जमाली को टिकट दिया है। वहीं रामपुर सीट पर सपा से आसिम राजा और बीजेपी से घनश्याम लोधी आमने सामने हैं। कांग्रेस ने दोनों ही सीटों पर प्रत्याशी जो है वो नहीं उतारा है। तो बसपा जो है वो कहीं ना कहीं सपा का खेल बिगाड़ सकती है, क्योंकि आपको बता दें कि आ, मुस्लिम प्रत्याशी जो है वो कहीं ना कहीं उसके लिए आजम खान लगे हुए हैं, लेकिन बीएसपी ने जो मायावती की पार्टी है उसने azamgarh से एक मुस्लिम प्रत्याशी को जो है वहां पर टिकट दे दिया है। तो मायावती कहीं ना कहीं सपा का खेल बिगाड़ सकती हैं, लेकिन सपा इतना कॉन्फिडेंट क्यों है? हालांकि azamgarh में दिनेश लाल यादव के समर्थन में जो तमाम भोजपुरी दिग्गज कलाकार हैं, जो अभिनेत्रियां हैं, अभिने, अभिनेता हैं, वो वहां पहुंच चुके हैं और चुनाव प्रचार कर रहे थे। अब जो है चुनाव प्रचार का वक्त जो है वो खत्म हो चुका है, लेकिन चुनाव जो है वो तेईस जून को होना है और नतीजे आएंगे और फिर कहीं ना कहीं इस बात को लेकर चर्चा चलेगा। अगर बीजेपी सीटें हार जाती है तो कहा कहा जाएगा कि बीजेपी का मैजिक जो है वो खत्म हो गया है। तो ये दोनों सीटें जो हैं वो सपा की थी और सपा की प्रतिष्ठा जो है वो दाव पर है। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि ये प्रतिष्ठा दाव पर है तो फिर Akhilesh यादव दोनों लोकसभा क्षेत्रों में चुनाव प्रचार करने क्यों नहीं गए? क्या उनको डर लग रहा है कि वो चुनाव हार जाएंगे इसलिए नहीं गए, या फिर वो ओवर कॉन्फिडेंट है? हालांकि क्या कुछ होगा ये तो नतीजा आने के बाद सब कुछ साफ हो पाएगा। आप देखते रहें NBC24। बहुत बहुत धन्यवाद।